नमस्कार आदाब, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClickin का डेली राउंड अप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। चार राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश में चुनाव की तारीखों का ऐलान। दलित श्रमिक कार्यकर्ता नौदीप कौर को मिली जमानत। उत्तर पूर्वी दिल्ली हिंसा को एक हुआ एक साल, लेकिन जख्म अब तक हरे। कोरोना अपडेट, देश में दूसरे दिन भी 16,000 से ज्यादा नए मामले। पश्चिम बंगाल समेत चार राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश में इस साल चुनाव होने जा रहे हैं। अब चुनाव आयोग ने तारीखों का ऐलान कर दिया है। पश्चिम बंगाल में आठ फेज में चुनाव होंगे। पहले फेज का चुनाव 27 मार्च को होगा। असम में 27 मार्च, 1 अप्रैल और 6 अप्रैल को तीन फेज में चुनाव होंगे। साथ ही केरल, तमिलनाडु और पुडुचेरी में 6 अप्रैल को एक फेज में चुनाव होंगे। मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा ने बताया कि कुल 824 विधानसभा सीटों पर चुनाव होने जा रहे हैं। करीब 18.6 करोड़ वोटर्स के लिए 2.7 लाख मतदान केंद्र बनाए जाएँगे। नामांकन की सुविधा ऑनलाइन होगी और सिक्योरिटी मनी उम्मीदवारों को ऑनलाइन ही जमा करना होगा। मतदान का समय एक घंटा बढ़ाया गया है। साथ ही साथ चुनाव अधिकारियों का वैक्सीनेशन भी कराया जाएगा। इन सभी राज्यों के चुनाव के नतीजे 2 मई को आएँगे। दलित श्रमिक कार्यकर्ता नौदीप कौर को पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय ने शुक्रवार को उनके खिलाफ दर्ज तीसरी एफआईआर से जमानत दे दी है। नौदीप, जो कि मजदूर अधिकार संगठन की लीडर हैं, उन्हें 12 जनवरी को सिंघू बॉर्डर के पास से गिरफ्तार किया गया था। दो अन्य मामलों में उन्हें पहले ही अदालत से जमानत मिल चुकी थी, जिसके बाद उनकी जमानत पर रिहाई का रास्ता साफ हो गया। 23 साल की नौदीप कौर पर कई धाराओं के तहत आरोप लगाए गए थे, जिनमें हत्या, जबरन वसूली, चोरी, दंगा फसाद करने, गैर कानूनी जमावड़े में शामिल होने तथा डराने धमकाने के आरोप शामिल हैं। अदालत ने पहले आरोपों की गंभीरता का हवाला देते हुए उसकी जमानत से याचिका खारिज कर दी थी। एक मेडिकल रिपोर्ट का हवाला देते हुए उनके वकील जितेंद्र कुमार ने कहा कि नौदीप के शरीर पर उनके प्राइवेट पार्ट्स पर चोट के निशान थे। नौदीप की बहन राजवीर ने दावा किया कि पुलिस हिरासत में उसके साथ बेरहमी से मारपीट की गई और पुलिस कर्मियों द्वारा की गई गिरफ्तारी के दौरान उनके कपड़े फाड़ दिए गए थे। वहीं बुधवार को पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट को सौंपी गई स्टेट्स रिपोर्ट में हरियाणा पुलिस ने इन आरोपों को बेबुनियाद बताया है। कौर के परिवार द्वारा लगाए गए आरोप आर्टिकल 14 की एक रिपोर्ट से पहले सामने आई थी। रिपोर्ट के मुताबिक चौबीस वर्षीय दलित कार्यकर्ता शिव कुमार, जिन्हें 16 जनवरी को सिंघू बॉर्डर से हिरासत में लिया गया था, उनको भी हरियाणा पुलिस की कस्टडी में टॉर्चर का सामना करना पड़ा। रिपोर्ट में उल्लेख किया गया है कि डॉक्टरों की एक टीम ने रिकॉर्ड पर साक्ष्य रखे हैं, जिसमें कहा गया है कि उन्हें कई फ्रैक्चर आए हैं और पुलिस रिमांड में उनके साथ मानसिक और शारीरिक रूप से दुर्व्यवहार किया गया है।
उत्तर पूर्वी दिल्ली में हुई हिंसा को एक साल गुजर चुका है। सरसरी तौर पर लगता है कि जिंदगी पटरी पर आ गई है। सड़कों पर वही भीड़ है, लेकिन ध्यान से देखने पर एहसास होता है कि कई लोगों के जख्म अब तक हरे हैं। जिन्होंने इस हिंसा में अपनों को खोया है, उनके लिए पुरानी जिंदगी बस सपना भर है। आइए देखते हैं NewsClickin की यह रिपोर्ट।
चौबीस को गए थे वो घर से, पच्चीस फरवरी को गोली लगी थी। पाँच मिनट पहले वीडियो कॉल की थी उन्होंने, उधर से खुद ही मैं बात की थी। बेटी को देखा था, छोटी वाली काफ़ी छोटी थी वो। फिर मैं कुछ काम करने लगी थी, थोड़ी देर के बाद किसी ने मुझे बताया कि उनके गोली लग, चोट लग गई है, इस तरह से बताया था। मैं कहा नहीं, मैंने अभी बात की है उनसे। फिर मैंने दोबारा जब कॉल किया तो किसी और ने उठाया था, लेडीज़ ने किसी, बोली इनके गोली लग गई है, लेकिन ये नहीं बताया था कि ख़त्म हो गए हैं। बोली टांग में लगी है, अभी ठीक है, लेकिन पाँच मिनट के बाद ही ख़त्म हो गए थे वो गोली लगने।
वेल्डिंग की दुकान थी उसकी, साइड पर गया हुआ था। उनके अब्बू भी यहीं काम कर रहे थे। फ़िलहाल मैं तो थी नहीं यहाँ पर, मैं वज़ीराबाद गई हुई थी। तो अपने अब्बू से कह के गए थे कि मैं तुम्हारा काम निपटाऊँगा आज ही, और मैं साइड पर से मशीन ले आऊँ, बस। उसके बाद में फिर गोली लग गई इसके।
मेरे बच्चे का नाम अशफाक हुसैन है। वो इलेक्ट्रॉनिक था, लाइट का मिस्त्री था, बढ़िया कार्यकर्ता, लैपटॉप का कार्यकर्ता, मिस्त्री उसका कार्यकर्ता, पढ़ भी रहा था, काम भी सीख रहा था, काम भी कर रहा था, वो सारे ही काम करता था। और 25 तारीख को ही मैं गांव से आया था, तो मैंने पुलिस फोर्स वो वगैरह देखी थी बाहर, तो मैंने कहा अब तो कुछ होने का मतलब ही नहीं है, को, कोई फिसाद हो जाए या किसी तरह का अटैक हो जाए। अब उसके बाद जो है जब मैं घर आ गया तो मैंने उससे कुछ ऐसी, मैंने कहा बेटा तुम मत जाना उधर, कि ठीक है पापा हम कायू जा रहे हैं। तो वो यहीं यहाँ से चार साढ़े चार ऐसे कॉल आई है, उससे मुझे उसके मरने से जो है जब मैं गांव से आया हूँ तो उसके बाद पता लगी है, वहाँ से कॉल आई। कॉल आने के बाद जो है मैंने कहा अच्छा वहाँ काम पे गया था, तो वहाँ पहुँच नहीं पाया वो। यहीं जो है चारों तरफ से लोग जो देश के दुश्मन है वो उन्होंने घेरा उन्हें और मस्जिद में आग लगा दी।
छब्बीस फरवरी के करीब दो ढाई बजे निकला घर से चाउमीन लाने के नाम पे। Post office, Gokalpuri post office वाले गली में उसको जो है आंसू गैस के पुलिस वाले गोला सर में मारा और उसी टाइम किसी को जाने नहीं दिया, पुलिस वाले लेकर हॉस्पिटल चला गया। इतना मुझे समझ में आता है कि वही हॉस्पिटल में छोड़ा है।
उसके बाद मैं ढूंढता रहा, मुझे पता नहीं लगा। नौ बजे रात को मैंने ढूंढा हॉस्पिटल में जाके अपने आप। इससे पहले मैं गोखलपुरी थाने में रिपोर्ट लिखाया। रिपोर्ट लिखाने के बाद मैं हॉस्पिटल गया तो वो मिला मुझे करीब करीब नौ बजे रात में। तो वहाँ पे वैसे इलाज उलाज चल रहा था, पानी उनी, लेकिन ढंग से देखने वाला नहीं था उसको। वो कह रहा था खून चढ़ेगा, मैंने खून भी मंगवाया। खून चढ़ा चढ़ाने में डॉक्टर आया नहीं, वो दो बजे रात को खून चढ़ाने लग गया। दो ढाई बजे रात को, तीन बजे तक वो डेट कर गया, तीन बजे तक।
बड़े का नाम आमिर खान, छोटे का आसिम, हासिम अली। रात को जो हमारे कॉल के बाद हमारे बच्चों ने कॉल नहीं उठाई, हमें बेचैनी सी हमारे बच्चे को हुई। हमारा बच्चा भागा फिरा, उसके पास जो लास्ट कॉल करी थी, उसके बाद में सुबह को हुई नहीं, तो वो क्या नाम है, सुबह को फिर ये थाने को गए बस।
बस परेशानी, बच्चों की पढ़ाई में परेशानी है अभी। और बेटियों के एडमिशन भी कराने हैं, दो ही बेटी जा रही हैं अभी स्कूल।
भाई वो जब थे तो मतलब हमारी लाइफ सही चल रही थी, मतलब उन्हीं को ऊपर था, कमाई भी अच्छी थी उनकी, पूरे घर को चला रहे थे वो। मतलब हमें किसी बात की उन्होंने परेशानी नहीं आने दी। जहाँ तक है अकेले ही कमाने वाले थे, मुझे भी उन्होंने गाड़ी दिला रखी है, मेरी गाड़ी वो आज भी यहीं पर ही खड़ी है, उन्होंने ही दिलाई थी। हमने उसको बेची भी इसीलिए नहीं क्योंकि उनकी आखिरी निशानी यही बची थी। मतलब हमें किसी बात की परेशानी नहीं आने दी उन्होंने। जब से वो गए हैं ना तो भाई हम इधर से इधर ही मजदूरी करते फिर रहे हैं अब।
तीन बेटी उसकी हैं, तीन बेटी मेरी हैं, तीन बेटी मेरे देवर की हैं, नौ बच्चे हैं, लड़की लड़की है मुझमें। हाँ तो भैया ऐसी करा, एक ही है मेरे पास डांट रहा, कौन है कौन सहारे वाला, हमारे तो कोई है भी ना।
जांच में मैंने पूछा कि मेरी चार्जशीट क्यों नहीं आई, उन्होंने कहा कि इस केस में कोई अभी अरेस्ट नहीं हुआ है, कहाँ से दे मैं चार्जशीट, एक साल पूरा होने को आ गया, कोई भी अरेस्ट नहीं हुआ। मैंने उनसे ही पूछा कि अरेस्ट क्यों नहीं हुआ है, कि एक साल पूरा हो गया है कि तुमने करा क्यों नहीं, तो वो कहे कि हम अपने तरीके से चलाएंगे, तुम्हारे तरीके से चलाएंगे इस केस को।
कोई कैसी इतला कोई नहीं, वहीं उन्होंने चार्जशीट बना के जमा कर दी, वो कर दिया, ये कर दिया, फलाना कर दिया, पांचों के नाम लिख दिए। यहाँ कोई भी पुलिस का आदमी अभी तक इस सिलसिले में नहीं आया कि भाई आपका बेटा चला गया है और हमने वो जालिम पकड़े हैं या उन जालिमों को हम सज़ा दिलाएंगे। अभी कोई इस तरह की सख्ती नहीं है पुलिस की तरफ से जो होनी चाहिए थी, जो काम होने चाहिए थे। भाई ये मौका मिल रहा है कि कोरोना चल रहा है, कोरोना चल रहा है।
हम तो ये चाह रहे हैं हमें इंसाफ चाहिए भैया, अपने बच्चों का इंसाफ चाहिए।
चार्जशीट मैंने वहाँ क्राइम ब्रांच से पता करा तो कह रहे हैं चार्जशीट बनी नहीं है तुम्हारे। अब किसने, कौन सी पुलिस वाले ने मारे हैं वो, वो भी नहीं, वो, उनसे मिलने भी नहीं दिया मेरे को, ना मैं ढूंढता हूँ कि वो मिले। मुझे सिर्फ इतना पूछना था उनसे कि सर मुझे अगर कहते हैं आँसू गैस गोला छोड़ते हैं जो पब्लिक को भगाने के लिए। मेरा लड़का तो चाउमीन खाने गया था और वो भी उस दिन झगड़ा शांत था, तो उस दिन क्यों उसको सर में मारा?
कानून से बस यही दुआ है कि किसी के दबाव में काम न करें, अपने कानून का कानून के दायरे में रह के काम करें। वह अपनी फोर्स से ये, ये तो नेता हैं, ये तो आते जाते रहेंगे, लेकिन तुम किसी के कानून मत, गुलाम मत बनो। अगर कानून हमारा कानून के हिसाब से काम करे तो कोई बुरा काम कर नहीं पाएगा। दुनिया में किसी की या हिंदुस्तान में कहीं भी किसी की इतनी ताकत नहीं है जो कानून से ऊपर अपना काम कर ले। बस कानून तमाशा देखता रहता है, लोग आगे बढ़ते चले जाते हैं। जब उसका एंड होता है, जब ईश्वर और अल्लाह की मार पड़ती है, जब वो ये कहता है कि मैंने ये क्या करा।
बढ़ते हैं हम अपनी चौथी खबर की तरफ, जिसमें हम चर्चा करेंगे देश में कोरोना के बढ़ते मामलों के बारे में। कई राज्यों में कोरोना के नए मामले सामने आते जा रहे हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार यानी 26 फरवरी को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 16,577 नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से 120 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश में कोरोना से पीड़ित बारह हजार एक सौ उन्यासी मरीजों को ठीक किया गया है और कुल एक्टिव मामलों में 4,278 मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में कुल मामलों की संख्या बढ़कर एक करोड़ दस लाख तिरसठ हजार चार सौ इक्यानवे हो गई है, जिनमें संक्रमण के कारण एक लाख छप्पन हजार आठ सौ पच्चीस मरीजों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित संतानवे दशमलव एक सात फीसदी यानी एक करोड़ सात लाख पचास हजार छह सौ अस्सी मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर एक दशमलव चार शून्य फीसदी यानी एक लाख पचपन हजार नौ सौ छियासी हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में अब तक एक करोड़ चौंतीस लाख बहत्तर हजार छह सौ तिरालीस लोगों को कोरोना की वैक्सीन दी गई है, जिनमें से आठ लाख एक हजार चार सौ अस्सी लोगों को वैक्सीन पिछले 24 घंटों में दी गई है। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार कोरोना के इक्कीस करोड़ छियालीस लाख इकसठ हजार चार सौ पैंसठ सैंपलों की जांच की गई है, जिनमें से आठ लाख इकतीस हजार आठ सौ सात सैंपलों की जांच पिछले 24 घंटों में हुई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।